विराट कोहली की कप्तानी में टीम इंडिया सीरीज दर सीरीज रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बना रही है श्री लंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज के दौरान भी कप्तान विराट कोहली की अगुवाई में टी मां इंडिया ने एक ऐसा कारणामा कर दिखाया है जो दुनिया के किसी भी कप्तान की कप्तानी में नहीं हुआ कोलमबोर टेस्ट की पहली पारी में टीम इंडिया ने 622 रन बनाए और इसी के साथ ही एक बेहद ही खास रिकॉर्ड विराट के नाम हो गया कप्तानी में कोहली के नाम विराट रिकॉर्ड विराट की कप्तानी में टीम इंडिया ने चटी बार 600 का आकड़ा पार किया है जो की एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है विराट कोहली ने सिर्फ 28 टेस्ट में कप्तानी की है और 6 बार टीम ने 600 रन का आकड़ा चुआ इससे पहले ये रिकॉर्ड सौरव गांगुली के नाम था जिनकी कप्तानी में भारत ने 5 बार 600 या उससे ज्यादा रनों का स्को बनाया MS थूनी, एलन बॉर्डर और ब्रीम स्मित की कप्तानी में भी 5 बार 600 का आंकड़ा चुआ है वैसे गजब की बात ये है कि टीम इंडिया ने भले ही पिछले दो टेस्ट में 600 सेकंड ज्यादा रन बनाये हूँ लेकिन उन दोनों मैच में कप्तान विराट कोहली का बल्ला नहीं चला विराट कोहली, दोनों मुकाबलों में सबसे कम रन बनाने वाले बल्ले बाज रहे कि ऑले ऊमाले में 1,2 थे बल्ला नहीं है, का रुचल जोनों में 16ija-제ुल d